अस्सलाम वालेकुम, welcome to Haffsay vlogs. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो, आज हम बना रहे हैं kadhi pakora, उसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी और आप सब खैरियत से होंगे उम्मीद करती हूँ। और तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें। मज़े मज़े करी की रेसिपी अभी आपके साथ शेयर करूँगी। सो, पहले उसके लिए हमने एक तुरी लहसुन की ले ली थी और उसको छीलने के बाद हम उसको कूट लेंगे अच्छे से। और लहसुन की एक तुरी लेनी है, इसमें सिर्फ यही डलेगा, अदरक वगैरह नहीं डलेगा, जस्ट लहसुन। सो लहसुन को हम अच्छे से कूट लेंगे। लहसुन को हमने कूट लिया था, उसके लिए हमने लिए है आधा किलो कच्ची लस्सी मंगवाई थी और इसमें हम आध पाव बेसन डाल देंगे। और ये देख सकते हैं मधानी कहते हैं इसको, इसे अच्छे से मिक्स कर लें। सो लस्सी में हमने आध पाव बेसन डाल दिया है। एक आप ले सकते हैं लाइक बाउल या इस तरह जो होता है ना डोंगा बड़ा इस तरह, वो आप ले सकते हैं। उसमें आप आ, कच्ची लस्सी और बेसन ऐड कर सकते हैं और इस तरह अच्छे से मिक्स करना है ताकि बेसन और अच्छे से मिक्स हो जाए। और उम्मीद कर रही हूँ आपको भी अच्छा लग रहा होगा और पसंद भी आएगी आपको। कच्ची लस्सी और बेसन को तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब हमने एक पतीला लिया है, उसके नीचे आँच चलाई है। साथ ही साथ हम कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे जो हमने कूटा था, लहसुन का पेस्ट, और इसको अच्छे से हम ब्राउन कर लेंगे। सो ऐसे आप अच्छे से इसको ब्राउन कर सकते हैं तेज़ आंच पे। लहसुन तो हमने ब्राउन होने के लिए रख दिया है। साथ ही साथ हमने जो बेसन और कच्ची लस्सी मिक्स की थी उसमें पानी ऐड कर दिया है और अब हम इसको पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक हमारा लहसुन भी ब्राउन हो जाएगा। वेल फाइनली हमारा लहसुन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि नीचे लग रहा था काफ़ी, आई मीन जल ना जाए इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं और एहतियात से करिएगा। अब हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून और कुटी हुई हल्दी हाफ टेबल स्पून। हस्बे ज़ायका आप अपने रख सकते हैं जैसे आपको सही लगे। तो कच्ची लस्सी और बेसन जो हमने मिक्स किया था पानी में ऐड करके और उसको आप ऐसे भून लेंगे, आई मीन कोई बड़ी सी लेके पौनी उससे।
वेल पौनी से हमने उसको भून लिया था, जो कच्ची लस्सी और बेसन था। बिकॉज़ जब आप भुनेंगे उस पौनी में मलाई टाइप जैसी होती है उसको फेंक दीजिएगा, इसलिए भूनते हैं। सो बाकी आप सब जब बनाएंगे समझ आ ही जाएगी। और अब हमने इसमें ऐड कर दिया है कच्ची लस्सी और बेसन। और एक बादियाना खताई ऐड करेंगे और साथ ही साथ इसमें दालचीनी भी एक ऐड कर देंगे। अब इसको तेज़ आंच पे बॉयल आने देंगे। सो बॉयल आ गया है। अब हम इसको हल्की आंच पे रख देंगे पकने के लिए दो से तीन घंटे, बिकॉज़ करी बहुत जितना पकाओगे उतनी अच्छी बनेगी। सो दो से तीन घंटे हम इसको हल्की आंच पे रख सकते हैं। स्लो आंच रखिएगा, ध्यान रखिएगा उबल ना जाए तो इसको ढक देंगे। वेल करी तो हमने रख दी थी पकने के लिए। अब हम रेडी करेंगे पकौड़े। पकौड़ों के लिए हमने बेसन, आलू और हरा धनिया और प्याज और हरी मिर्ची और एक अंडा लिया है। सो बेसन में सबसे पहले हम नमक ऐड करेंगे वन टेबल स्पून और साथ ही साथ हाफ टेबल स्पून हल्दी और वन टेबल स्पून ज़ीरा। आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। वन टेबल स्पून सूखा धनिया ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा। और गरम मसाला ऐड करेंगे वन से टू टेबल स्पून। हस्ब ज़ायका आप अपने रख सकते हैं जैसे आपको सही लगे। और वो एक अंडा डाल देंगे, एक चुटकी मीठा सोडा डाल देंगे, एक चुटकी ही डालिएगा, इससे ज़्यादा नहीं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, साथ में थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। ध्यान रखिएगा ज़्यादा पानी ऐड ना कर दीजिएगा बिकॉज़ ये पतला ना हो जाए, इसलिए साथ साथ जैसे हिला के साथ ही साथ पानी ऐड करते जाएंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हरी मिर्ची ऐड कर देंगे, साबुत हरी मिर्ची कटिंग करके, बिकॉज़ हमने इसमें लाल मिर्च ऐड नहीं की ना दरदरा मिर्च, बिकॉज़ हमने करी में कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है और इसमें हमने हरी मिर्च ऐड की है साबुत कटिंग करके। और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाद में ऐड करेंगे बाकी चीज़ें। सो करी को एक घंटा हो गया था, उसके बाद हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है वन टेबल स्पून और साथ में हमने सूखा धनिया ऐड किया है। गरम मसाला हम एंड पे ऐड करेंगे। अब जो बेसन था उसमें पकौड़ों के लिए हमने प्याज ऐड कर दिया है, हरी मिर्ची और मसाले तो हमने ऐड कर दिए थे। सो प्याज और हरा धनिया और आलू हमने ऐड कर देने हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
सो बेसन को अच्छे से मिक्स करने के बाद 20 मिनट हमने रख दिया था ताकि ये अपना रच जाए मसाले और दो घंटे तो होने वाले हैं करी को तो उसके लिए हम अब पकौड़े फ्राई कर लेंगे तब तक। सो पकौड़े अब हम फ्राई कर रहे हैं, फ्राई पैन में कर लें आप लोग और तब तक करी भी रेडी हो जाएगी। इसको तब तक हम करी में ऐड कर देंगे। कुछ लोग ऐसे भी खाते हैं, कुछ लोग करी में डाल के। वेल पकौड़े हमारे फ्राई हो गए थे, हमने करी में ऐड कर दिए हैं और करी भी दो घंटे हमारी पकी है। जितनी देर हमने पकौड़ों का बनाया, मसाला, हर चीज़ और तब तक ये पक गई है। और अब इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी इंशाल्लाह। फाइनली kadhi pakora रेडी है, बहुत ही Yummy की लग रही है। ऊपर हमने गरम मसाला ऐड किया है, आई I mean mean, गरम मसाला आप लोग डाल सकते हैं ऊपर से, बहुत ही मज़े का लगता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आप सब भी ज़रूर ट्राई करिएगा। वेल तब तक मैं खा लूँ करी। आप मेरे तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें और मेरी हर आने वाली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।